सो हे गाइस, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी फैमिली 24by7caZone में। आज का जो हमारा प्रैक्टिस सेशन है वो आपके सामने मैं लेकर आया हूँ और कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चंस आपके सामने लेकर आया हूँ हर एक सब्जेक्ट से, क्योंकि ये प्रैक्टिस सेशंस है। और यहाँ पे अगर मैं बता दूँ, अगर आप हमारे paid batch, paid classes join करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो, सेपरेटली भी कर सकते हो। किसी एक सब्जेक्ट में अगर आपको दिक्कत है या उस सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको पढ़ना है, स्कोर करना है, तो उसकी पर्टिकुलर क्लासेस आप ज्वाइन कर सकते हो, या फिर ऑल ओवर हर एक सब्जेक्ट की भी क्लासेस जो है वो ज्वाइन कर सकते हो। Whatsapp Number जो आपको दिया हुआ है इस पर आप हमसे कुछ भी जो डिटेल्स है वो पूछ सकते हो, कुछ भी डाउट पूछ सकते हो और जो पेड बैच की क्वेरी है वो भी कर सकते हो। और यहाँ पे आप लोगों के लिए हमने एक स्कीम की तरीके से यहाँ पे लॉन्च किया है। क्या है वो स्कीम कि आप हमारे जो बैच है उसमें फ्री में एनरोल कर सकते हो। कैसे? सपोज़ आपने यहाँ पे एनरोल किया हमारे बैच में और उसके बाद आपको क्या करना है, रिफ़र एंड अर्न करना है बहुत ही आसानी से। देखिए, आपने ये चीज़ सुनी होगी, बट यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा काम करोगे तो डेफिनेटली आपको चीज़ें बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली हैं। सो, यहाँ पे आपको क्या करना है, बस जो हमारा कोर्स है उसको अपने फ्रेंड्स को रिफ़र करना है और वो जब फ्रेंड आपके ज्वाइन करेंगे या आपका जूनियर कोई है वो ज्वाइन करेगा, तब आपको पर स्टूडेंट के हिसाब से फिफ्टी रुपीज़ डायरेक्ट कैश दिया जाएगा आपके अकाउंट में। सो, कुछ भी डिटेल जाननी है बाकी तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। व्हाट्सएप का नंबर हमने ऑलरेडी आपको बता दिया है। आ जाते हैं, प्रैक्टिस सेशन स्टार्ट करते हैं। बाकी शेयर या सब्सक्राइब के लिए नहीं बोलूँगा क्योंकि यहाँ पे आप पहले प्रैक्टिस सेशन अटेंड कीजिए, अगर आपको पसंद आए तो आप अपने आप ही जुड़ जाएंगे, सब्सक्राइब कर देंगे, बेल बटन दबा देंगे, उसमें मेरे को कुछ कहने की ज़रूरत है नहीं। और वीडियो भी अगर पसंद आएगी तो आप अपने आप ही लाइक कर देंगे, नहीं पसंद आएगी तो मत करेगा। जो भी आपकी लेकिन शिकायतें हैं कि अगर आप कुछ चाहते हैं कि इम्प्रूव करें तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि सर ये चीज़ इस तरीके से आप करा सकते हो या इस तरीके से आप पढ़ा सकते हो, कुछ भी अगर आपको लगे दिक्कत, ठीक है। बाकी स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिस सेशन। क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर है, London is besides which of the following river. तो लंदन जो है वो किस रिवर के किनारे है, यहाँ पे आपसे ये पूछा जा रहा है, तो बताना है आपको। और ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर हैं, La Plata river, Yamuna river, Amazon river या फिर टेम्स रिवर। तो अच्छा क्वेश्चन है, याद रखना है लंदन जो है वो टेम्स रिवर के किनारे आपको देखने को मिलती है। टेलीग्राम ग्रुप भी आप हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी छोटे छोटे अपडेट्स हम आपको देते रहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। बाकी यहाँ पे हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे, जो हमारा पूछ रहा है Bhavani Sagar dam is in which state. तो जो भवानी सागर डैम है वो किस स्टेट में है। देखो, सबसे पहले डैम से रिलेटेड जो क्वेश्चन आता है वो दो तरीके से आता है। पहला आपसे पूछेगा कि किस रिवर पे है, दूसरा आपसे पूछेगा कि किस रिवर में है। तो ये रिवर अगर हम बात करें भवानी सागर डैम की, तो ये भवानी रिवर पर ही ये डैम है, लेकिन स्टेट की बात करें तो आपका तमिलनाडु स्टेट में आपको ये भवानी सागर डैम देखने को मिलता है।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, देखिए बहुत सारी ट्राइब्स होती हैं, उसमें से एक है हमारी मांडो ट्राइब। मांडो और मांड ये दो अलग अलग हैं, तो वर्ड्स भी आपको याद रखने हैं। यहाँ पे मैं मांडो ट्राइब के बारे में पूछ रहा हूँ कि ये किस स्टेट में पाई जाती है। Is it found in Manipur, Goa, Meghalaya या फिर तमिलनाडु? तो करेक्ट आंसर अगर हम बात करें यहाँ पे, अगर आप सोच रहे हैं कि option B, then yes you are right, option B is the right answer. Mando जो ट्राइब है वो हमें गोवा में देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, फर्स्ट वुमेन सीएम, ठीक है, तो सरोजनी नायडू, सुचेता कृपलानी, किरण बेदी या फिर Mamata Banerjee. First women CM and first women governor, ये दोनों ही चीज़ आपको याद रखनी है। कंफ्यूजन भी होता है तो अब नहीं होगा, क्यों? क्योंकि आपने पढ़ लिया 24/7CA Zone पर कि फर्स्ट वुमेन सीएम जो है वो सुचेता कृपलानी है और फर्स्ट वुमेन गवर्नर जो है तो सरोजनी नायडू हैं। I repeat, first women CM जो है chief minister Sucheta Kripalani, and अगर आपसे पूछेगा फर्स्ट वुमेन गवर्नर तो आप लगाओगे सरोजनी नायडू। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूजन होता है, इसलिए मैंने आपको दो बार रिपीट करके भी स्पेशली बताया। नेक्स्ट यहाँ पे चलते हैं, बहुत सारे विटामिन्स होते हैं, आप सभी को पता है। यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि विटामिन बी ट्वेल्व की अगर कमी है किसी को तो उसको कौन सा रोग होने के चांसेस हैं या वो कौन से रोग से पीड़ित हो सकता है। तो आपको याद रखना है विटामिन बी ट्वेल्व अगर कमी है तो वो पीड़ित हो सकता है एनीमिया से। विटामिन ए जो है वो रिलेटेड है नाइट ब्लाइंडनेस से। विटामिन बी थ्री जो है वो आपसे जो यहाँ पे हम बात करें ऑप्शन ए पेलेग्रा से रिलेटेड है। तो जो मैं आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश कर रहा हूँ उसको भी आप अपने दिमाग में थोड़ा सा सेव रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे हम चलते हैं अर्थ समिट इनॉग्रल। तो अर्थ समिट जो होता है, सबसे पहला अर्थ समिट मतलब कब हुआ था ये आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है ये हुआ था रियो डे जेनेरियो ब्राज़ील में। और यहाँ पे आपको याद रखना है कि ये जो आपका क्या है 1992 ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। 1992 में अर्थ समिट हुआ था। फाउंडर ऑफ आर्य समाज यहाँ पे आपसे पूछ रहा है, तो आर्य समाज की अगर हम फाउंडर की बात करें तो याद रखिएगा स्वामी दयानंद जी जो हैं वो यहाँ पे आर्य समाज के फाउंडर आपको देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि Indira Sawhney case is related to, तो ओबीसी रिजर्वेशन, इमरजेंसी, टेररिज्म या फिर रिजर्वेशन ऑफ वुमेन। तो जो इंदिरा साहनी केस था वो किस चीज़ से रिलेटेड था, तो यहाँ पे आपको याद रखना है ओबीसी रिजर्वेशन से रिलेटेड था। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे चलते हैं, लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ मेज आपसे पूछ रहा है, मेज का लीडिंग प्रोड्यूसर सबसे ज़्यादा मात्रा में कहाँ पे प्रोड्यूस किया जाता है, तो आपको याद रखना है ये जो मेज़ है इसका प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है कर्नाटका में। तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होने वाला है।
आगे हम बात करें who won Australian Open in men's singles 2022। अभी हाल फिलहाल की बात है, करंट अफेयर में पूछा जा सकता है कि वो मेंस सिंगल्स में ऑस्ट्रेलियन ओपन में 2022 वाला जो हुआ है उसमें किसने जीता है, तो यहाँ पे आपको याद रखना है नडाल ने, राफेल नडाल ने जीता है। और कभी-कभी आपसे ये भी पूछा जाता है कि किस खेल से रिलेटेड है, तो टेनिस से रिलेटेड है। कभी-कभी आपसे ये भी पूछा जाता है कि किस कंट्री से रिलेटेड है, तो स्पेन से रिलेटेड है। ये भी आपको चीज़ें याद रखनी है, अपने माइंड में रिकॉल करना है सब कुछ। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो कुछ आपसे पूछ रहा है कि बुद्धा जी जो हैं गॉट एनलाइटेंड एट, मतलब बुद्धा जी को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पे हुई थी? बोध गया में, सतारा में, सांची स्तूपा में या फिर सारनाथ में। तो याद रखना है आपको Buddha ji got enlightened at, Buddha ji को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी बोध गया में। कैसे आप याद रखोगे, तो बोध गया आप यहाँ पे कुछ जो वर्ड है बौद्ध मतलब बुद्धि से आप याद रखना, ठीक है, बुद्धि की प्राप्ति, बुद्धि की प्राप्ति कहाँ पे हुई बुद्धा जी को? बोध गया में, तो बुद्धि बौद्ध, ठीक है। तो इस तरीके से आप कुछ यहाँ पे एक दूसरे से कंपेयर करके याद रख सकते हो। आगे बढ़ते हैं, केवलादेव नेशनल पार्क आपसे पूछ रहा है कहाँ पर है, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में या फिर तमिलनाडु में। तो यहाँ पे अगर हम बात करें करेक्ट आंसर आपका बनेगा राजस्थान में आपको ये केवलादेव नेशनल पार्क देखने को मिलता है। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पे चलते हैं स्टेट इमरजेंसी। हमारे पास तीन तरह की इमरजेंसी है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, लेकिन स्टेट इमरजेंसी की अगर हम बात करें तो किस आर्टिकल में पूछा जाता है। टोटल हमारे पास 395 आर्टिकल हैं और अगर हम को पार्ट्स भी एक गिने, गिनते हैं अगर तो 448 आर्टिकल्स हमको देखने को मिलते हैं। सिमिलरली यहाँ पे आपको याद रखना है कि जो हमारा स्टेट इमरजेंसी का आर्टिकल है वो है 356। 352 में आपको नेशनल इमरजेंसी देखने को मिलती है, 356 में आपको स्टेट इमरजेंसी देखने को मिलती है एंड 360 में आपको फाइनेंशियल इमरजेंसी देखने को मिलती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अब क्या है, ये जो चार आपके लिए क्वेश्चंस होमवर्क हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको तीन वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन दिख रहा है और एक वर्ड दिख रहा है जिसका सिनोनिम आपको बताना है। ओके, तो ये क्वेश्चंस का आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बाकी अगर आपको हमारी पेड बैचेस ज्वाइन करनी है तो आप हमें व्हाट्सएप करके सारी डिटेल ले सकते हो। और वैसे मैंने आपको सब कुछ बता दिया है कि रिलेवेंट कंटेंट रहेगा, हर एक टॉपिक कवर होगा, टाइम सेविंग अप्रोच आपको ज़बरदस्ती तैयारी करवाई जाएगी, वहाँ पे कोई भी छूट नहीं दी जाएगी। इस तरीके से तैयारी करवाएंगे कि आपको पढ़ना है तो पढ़ना है। तो अगर आपके अंदर वो हिम्मत है, वो स्टैमिना है कि आप लगातार पढ़ सकते हो, और पढ़ना पड़ेगा या अगर नहीं पढ़ोगे तो भाई सिलेक्शन नहीं होगा, सिंपल एंड स्ट्रेट डायरेक्ट बात यही है।
ठीक है, तो अगर डायरेक्ट बात सुनना पसंद करते हो तभी आप सफल होगे। तो ये चीज़ आप सोचिए पहले खुद से कि एक सिस्टमेटिक अगर आपको preparation मिलेगी, और हम ऐसे ही नहीं कह रहे हैं, 2021 में भी हमने preparation करवाई, स्टूडेंट्स को सिलेक्शन मिला, 2022 में भी preparation करवाई, स्टूडेंट्स को सिलेक्शन मिला। Lucknow University, Banaras Hindu university, Allahabad university, DU तक भी स्टूडेंट्स हमारे गए हैं। तो अगर मेहनत करेंगे डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगी, और बाकी हम तो मेहनत आपको जी तोड़ करवाने ही वाले हैं इन पेड बैचेस में। बाकी प्रैक्टिस सेशन जो है वो यूट्यूब पर ऐसे ही आपके लिए अवेलेबल होते रहेंगे, और आपको सिस्टमेटिक हर एक टॉपिक पढ़ना है तो डेफिनेटली आप हमारा पेड बैचेस ज्वाइन कर सकते हो। आपको कुछ भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हम बता दें कि आपका जो भी क्लासेज हैं वो आपका जो बोर्ड्स एग्ज़ाम ख़त्म होंगे उसके बाद में ही हम स्टार्ट करेंगे। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रखते हुए चल रहे हैं। और ये आप बैच ज्वाइन करते हो तो उसके बाद आपको कोई भी कुछ भी एक्स्ट्रा कंटेंट पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जो हम पढ़ाएं बस उसी को आप पढ़िए, रिवाइज़ करिए, वो उतना इनफ होगा। और इतना तो आपको हम दे ही देंगे कि चीज़ें इतना आपको पढ़ा देंगे, इस तरीके से पढ़ाएंगे ना कि आपका अंग अंग मेहनत करने ही लगेगा, अंग अंग मेहनत का आदी हो जाएगा, क्योंकि आपके पास कोई और ऑप्शन ही नहीं बचेगा। उस सिचुएशन में हम आपको ले जाएंगे कि आपको मेहनत करनी ही है, करनी ही है, करनी ही है, करनी ही है। तो ये उत्साह और उमंग बनाए रखिएगा। फैमिली में नए हैं और अगर क्लास पसंद आई है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, और कुछ भी शिकायत, कुछ भी गिला शिकवा है तो कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। Whatsapp Number आपको हमने दे ही दिया है, तो वहाँ पे भी आप हमसे कुछ भी डाउट वगैरह पूछ सकते हैं और पेड क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं। और रजिस्ट्रेशन सभी ओपन है। बाकी रीफ़र एंड अर्न की पॉलिसी आप यहाँ पे अपनाओगे, स्कीम को फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है अगर आप सोचोगे एक बार तो डेफिनेटली। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे हम अभी फ़िलहाल के लिए क्लास को एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। जिनका भी बोर्ड्स एग्जाम है उन सभी को ऑल द वेरी बेस्ट. जय हिंद, जय भारत।